हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आज की बड़ी खबर स्वामी की वॉर्णिंग अगर राम मंदि निर्मान का विरोध किया तो गिरा दूगा सरकार यहाँ राम मंदि निर्मान को लेकर बीजेपी नेता और राजिसभासांसर सुम्ब्रमानियम स्वामी ने केंडर की मोधी यूपी सरकार को बॉर्णिंग दी है मोधी सरकार और योगी सरकार और खुद का विरोधी बताते हुए स्वामी ने कहा कि अगर इन सरकार ने राममंद निर्मान का विरोध किया तो वो सरकार गिरा देंगे राममंद निर्मान पर तेज हो रही कवायद ये भी सुब्रमानियम स्वामी का या बयान सामने आया है जिया दोस्तों जवाहरलान नहरू इंवर्सिटी यानि जियनियू में कारिक्राण को संबोधित करते हुए उन्हें कहा अगर हमारा राममंदि नर्मार का मामला जन्वरी में सूचे बिद्र है तो हम इसे दो हफते में जीत करेंगे क्योंकि मेरे दो विरोधी पक्षकार के इन सरकार और उत्तरप्रदेश सरकार हैं और उन्हें उनके पास मेरे विरोध करने का दम है अगर उन्हें ऐसा किया तो मैं सरकार गिरा दूँगा हलाकि मुझको पता है कि वो उसका विरोध नहीं करेंगे इससे पहले RSS के नेता और राजसभा में BJP के सांसर राकेश सिनहा ने रामंदिन निर्मान पर क्राइवेट नंबर बिल लाने की बात कही थी आपको बता दें उन्हें सभी दलों के इस बिल का समर्थन करने की भी अपिल की थी इससे पहले आयोधा में विश्व हिंदू परिश्द यानि VHP की अगुवाही में धर्मसभा कायोजिन किया गया था जिसमें कोई हिंदुत वादी संगठन के साथ की काफी संख्या में साधू संथ पहुचे थे धर्मसभा को संभोध करते हैं VHP के अंतराश्टी सचिव चंपत राये ने कहा राममंदर के निर्मार के लिए हमें फूरी जमीन चाहिए और जमीन बटवारे का कोई भी फॉर्मूला मंजूर नहीं होगा सुर्णी वफक बोर्ड के काम अलिकाना हग केस वापस लेने चाहिए और VHP जमीन का नमाज नहीं होने देगी बदादे की राममंदर परिलाबाद हाई कोट ने अपने फैसले में वादे जमीन को तीन इस्तों बाटा था इसके अलावत धर्मसभा में मंच में RSS के अखिल भारती सहक आरवाहक कृष्ण गोपाल ने कहा कि धर्मसभा का जो भी निर्म होगा RSS उसे माने जी जगतगुरू रामा नंचारी स्वामी राम भद्रचारी ने भी धर्मसभा को संबोधित किया इस दोरा उनने कहा कि केन सरकार के एक बड़े मंत्री का हवाला देते हुए कि उन्होंने भरोसा दिलाया है कि 11 संबर से 12 जनवरी तक राम मंदर पर बड़ा फैसला होगा विश्व हिंदु परिश्वत राश्टी स्रंसेवक संग और बजरंग दल के हजारों कारिकरताओं ने बस से और ट्रेनों के गरिये धर्म सभा में हिस्सा लेने के लिए आयोध्या पहुंचे थे इससे पहले शिवसेना प्रमुक उद्धव ताकरे अपने परिवार के साथ आयोध्या पहुंचे थे और सरकार से राम मंदर निर्मार की तारीख मांगी थी